भगवान संकर चाहते तो गणेजी महराज को प्रथम बना देते पर भगवान संकर ने गणेजी को प्रथम नहीं बनाया कब बनाया गणेजी जाओ पूरी प्रत्वी की परिक्रमा करकर आओ शड़ानार कार्ती के जाओ पूरी प्रत्वी की परिक्रमा करकर आओ अपना कर्म पूरा करोगे तो अपने आप प्रथम गिंती में गिने जाओगे कर्म पूरा नहीं करोगे और तुम सोचो कि मेरे पिता जी के पास तो बहुत सारा धन है मेरे मम्मी के पास तो बहुत सारा गोल्ड है मेरे परिवार में तो बहुत दोलत है मेरे परिवार में तो बहुत धन है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ये वो मंत्र है जो ये बता देता है कि तुमारे परिवार में कितना भी धन हो पर तुम भगवान का जो नाम जाब करते हो तुम भगवान का जो भजन करते हो उसके बल से तुमारी किस्मत का भी धन तुमारे को प्राप्त होगा तुम दूसरे पर आश्रित होकर नहीं स्वयम पर प्रबल होकर बढ़ने का प्रयास करिए स्वयम एक होती है लिफ्ट खड़े हुए उपर चले गया खड़े हुए नीचे आ गया एक होती है लिफ्ट दूसरी होती है सीड़ी तीसरे नमबर पर है पाउं अपने चरण किस पर विश्वास करो गया बोलो जम के बोलो जरा लिफ्ट पर सीड़ी पर की अपने पाउं पर अगर हमारे चरण भगवान ने अच्छे दिया है और हम में अगर बल दिया है तो कितनी भी सीड़ी उपर चड़ सकते हैं किसी की लिफ्ट की जरुवत नहीं है किसी की लिफ्ट की अपने चरण पर बल रखिए मैं चड़ सकता हूं मैं जा सकता हूं लाखों में आप लोग आयो लाखो की संख्या में पूरे ग्राउड में कहीं जगा नहीं है और लोग रोडों पर हैं चलते जा रहे हैं आते जा रहे लाखो की संख्या में आप किसके भरो से आयो कोई हम उत्रेंगे और कोई हमको लिफ्ट दे देगा और यहां कथा इस्तल तक छोड़ देगा किसी के भरो से आयो जमके बोलो जरा नहीं क्या सोचकर आये थे कथा सुनने जा रही हूं शिव महा पुरान की कथा है कुवरेश्वर बाबास कथा को सुनाने का आया है कुवर भंणारी की कथा है कथा को सुनना है और यह सब को मालूम है कि कम से कम आदा किलो मीटर एक किलो मीटर दूर गाड़ी रुख जाए बोलो सही है कि गलत है सब तया रोग दिया जाएगा, लिफ्ट भी नहीं मिलेगे, आप समीती पर आश्रित होकर नहीं आयो, आप सी योर वाले महराज पर आश्रित होकर नहीं आयो, आप किसी अडोसी पडोसी पर आश्रित होकर नहीं आयो, आप किस पर आश्रित होकर आयो, आप अपने स्वयम पर आश्रित होकर आयो कि मैं चल कर कथा के पंडाल तक जा सकती हूँ, इतना मुझ में बल है, स्वयम की आश्रित है, जब आप स्वयम आश्रित हैं, अपने आप पर अश्रीत है तो दुनिया से क्यास लगाना कि अंधनिया औस लगा कि आप सबसे निवेदान्य जितने बैठेव कि अपनी सास तुमको क्या देगी उससे आंस्मत लगाना तुमारा सशुर को क्या देगा तुम उससे आस्मत लगाना तुम्हारा देवर क्या देगा उससे आस्मत लगाना तुम्हारा जेट क्या देगा उससे आस्मत लगाना एक पत्नी का पती कोरोना में चले गया एक पत्नी का पती कोरोना में चले गया पत्नी रो रही थी धार धार कर खुब आसुब आ रही थी रिष्टेदार बोले अरी बेटा बेटो बच्चों की ओर देख बच्चों से आस लगा बच्चों से आस लगा जो होना था हो गया बच्चों से आस लगा तेरा बच्चा है उससे आस लगा अब कोरोना में पती चले गया दो चार साल बाद दो तीन साल निकले और बेटे का एक्सिदेंट हो गया बेटा भी चले इप परिवर वाले बोले अरे बेटा परमातमा से आस लगा अरे बेटा परमातमा से आस लगा अरे बेटा, कोई अपने शरीर को समाप्त कर देता है, क्या परमात्मा से आस लगा, इतने में बहू ने आख में जल भरकर अपने रिष्तेदारों से कहा, जो तुम आज बोल रहे हो, पेले बोले कि पती से आस लगा, फिर बोला कि बच्चों से आस लगा, आखरी में कहते हो परमात्मा से आस लगा, जो तुम अब बोले हो, अगर ये पहले बोल देते हैं, तो मैं सब से आस छोड़कर उस भगवान शंकर से आस लगा कर बेट जाते हैं, अन्तिम आसे शिव, अन्तिम बिंदु हे शंकर, बच्चों से निवेदाने, यहां जितनी मेरी बेटियां बेटी हैं और जितनी मेरे बच्चे बेटे हैं, नव युबकि बच्चे जितने बेटे हैं, आसप hp. लगाना कि तुम्हारे पापा क्या देंगे तुम्हारी मम्मी क्या देगी तुम्हारा काका क्या देगा तुम्हारी काकी क्या देगी तुम्हारी रिस्तेदर क्या देंगे आस्मत लगाईए आप अपने अंदर एसा बल उत्पन करिये कि मैं मेहनत करूंगा और मेहनत करूंग मेरा नाम अमोट चोहान पत्नी श्री प्रदीप कुमार चोहान निवासी शारूत्री शारूत्री पुरम सिकंद्रा आग्रा की रहने वाली हैं कई बेठी हो तो आत इला सकती है और एक बेल पत्र लेने के लिए आ सकती है मेरा नाम अमोट चोहान पत्नी प्रदीप कुमार चोहान निवासी शारूत्री पुरम सिकंद्रा आग्रा की रहने वाली हूं पत्र आप लोग एलेडी पर यह लेडी वालो बोलो तो दिख रहा है सास्त्री पुरम सिकंद्रा आगरा की देने वाली हूं मेरा मोबाइल नंबर यह है मैं बाबा भोलेनात का क्या घंडन करूं गुरुदेओ मेरा बेटा शिवम चुहान जो शुरू से अपनी कक्षा में हाई स्कूल इंटर बीटेक में हमेशा अपने कॉलेज में दोती पोजिशन पर आता रहा सन 2016 में बीटेक मेकिनिकल ब्रांच से किया था पर 2023 तक भी गुरुदेओ 2022 तक भी उसकी कोई नोकरी नहीं लगी थी सरकारी नोकरी के लिए वो एपलाई करता रहा आकरी में हार गया और उसने विचार कर लिया कि अब मेरे को सरकारी नोकरी नहीं मिल सकती हमने अमारे बच्चे से कहा कि तो चिंता क्यों करता है वो स्यूर वाला मारच कहता है कि अपनी मेहनत को चारगुना कर दो पड़ाई को और बढ़ाओ, मेहनत चारगुनी करो, पड़ाई बढ़ाओ, और धीरे धीरे ऐसी मेहनत करो, कि बाबा तुमारा हाथ पकड़ेगा संकर जी के मंदिर जाना चलू करा, एक लोटा जल चड़ाना प्रारम करा, और बेटे ने 2022 में फिर बापिस एपलाई किया और बाबा की एसी कृपा हुई, कि आज मेरे बेटे का रेलवे में सर्विस लग गई, मैं बाबा को यहाँ पर धन्यवाद देने के लिए आई हूँ, मेरा बेटा रेलवे के थ्री पोस्ट, एकाउंटिक शेक्षन, आफिसर और ट्रेन मेनेजर के पत पर न्यूक्त हो गया मैं शिवजी को यहाँ परिणाम करने के लिए, ये बिश्वास, हमें दूसरे का धन नहीं, हमें दूसरे की संपदा नहीं, हमें दूसरे का वेवाव नहीं, हमारी किसमत का हम को चाहिए, हमारी मेहनत का हम को चाहिए कि अपनी मेहनत का कि एक गीत बहुत पहले लोग गुन गुनाते थे कि दुनिया में हम आए हैं तो जम के बुलो जड़ा दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा कि संसार में आने के बाद में यह विचार छोड़ दीजिए कि आपको कोई कुछ देगा संसार में मुर्तिव लोक में आने के बाद यह विचार कर लीजिए कि दुनिया आँक से लेगी और भगवान से भी यह प्राथना करना मेरे ओगरदानी भगवान चंकर से यह प्राथना करना कि मुझे ऐसा बना कर रखना कि मैं दुनिया को देता रहूं मेरे हाथों में वो बल देना मेरे हाथों में वो धन देना अभी भारत के रतना टाटा बेडला जी रतन टाटा जी अभी भारत के रतन शान्त हुए प्रभूलीन हुए इतने सेट हैं दुनिया में ना जाने कितने करोड़पती आये होंगे कितने करोड़पती चले गए होंगे और आज भी रतन टाटा जी को लोग क्यों याद कर रहे हैं क्यों इतनी शद्धान जली पुषपान जली क्यों उनको समर्ण किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने अपनी कमाई का अपने हातों से खोब दान करा पुन्य करा, सतकर्म करा तो भगवान ने विद्धेने में उनको कमी नहीं रखी और बढ़ा कर देते पुन्नेता ये फिरोजाबाद वालों को मुका मिला था ये पांस दिन की कथा को करवाना पांस दिन की कथा श्रवन करना पाँच दिन की कथा में अपने तिजोरी का खजाना खोलकर आकर इन श्यू भक्तों को अभी तक तुम्हारे फिरोजाबाद में देवी भक्त आए होंगे पर फिरोजाबाद की पवित्र भूमी पर इतियास रचा है इस कथा ने कि लाखों की संख्या में शुभक्त यहां पहुचे हैं, हमने उनको पानी पिलाया, हमने उनको बिस्कुट खिलाया, हमने उनको टॉफी खिलाई, हमने उनको क्या खिलाया, यह जितने टॉफी बाटने वाले हैं, पानी पिलाने वाले हैं, बिस्कुट खिलाने वाले हैं, इन जगहा पर कथा होती है वहाँ शंकर पांच दिन के लिए साथ दिन के लिए आकर विराजमान होता है वहाँ जितने शुभक्त होते हैं उनका मुक जूटा कराने से कभी घर में संपदा की कमी नहीं आती यह उनकी चित्त ब्रती में भड़ा मुका मिला था हातों से खिलाने का पिलाने का आओ पानी पिला हम देख रहे थे कलियां से जा रहे थे जब हम देख रहे थे लोग पानी के बड़े-बड़े टंके नीले कलर की टंकियां लोडिंग गाडियों में रखकर जग से लोगों को प्लास्टिक के डब़ों से पानी प क्या दे रहे हो किसको दे रहे हो अपना करम करो और भगवान भोलेना से कहना कि मुझे किसी दूसरे के भाग्य का मत देना मेरे शंकर, मेरे ओगरदानी मेरे शिव, मुझे दूसरे के भाग्य का मत देना मेरे बाबा, अगर देना मेरे संभू, मेरे संकर, अगर देना तो तुम मेरे भाग्य का देना, संकर भगवान महादानी कहलाते हैं, शंकर भगवान को महादानी कहा जाता है, पर भगवान संकर ने एक ही बात कही, कि गणे जाओ परिक्रमा करकर आओ, कार्ती के जाओ परिक्रमा करकर आओ, क्योंकि जो जो बच्चा मेहनत करता है, जो बच्चा मेहनत से आगे बढ़ता है, जो व्यक्ति अपनी लगनता और अपनी मेहनत से आगे बढ़ता है, उसका पाउं खीच कर कोई गिराने वाला पेदा नहीं हो पाता है, वो आगे ही बढ़ता चला जाता है, किसकी सामर्थता, आप अपनी लगन से आगे बढ़ो आप अपनी महनस से आगे बढ़ो और जितना कर्म करकर आगे बढ़ सकते हो तनी जिंदगी का सुखपा होगा अब बढ़ी आगे विदुर जी महराज की धरम पत्नी सुलभा जिनके माता पिता ने उनको पार्थिव लिंग का पूजन करना बता है पार्थिव लिंग का पूजन बिधान नियम कई लोग कते हैं सिवर वाले महराज के पास कोई काम नहीं है बस वो यह की काम बताता है बेल पत्री को एसे चड़ाना भस्म को एसे लगाना जल को इधर खड़े होके चड़ाना कहीं कहीं कमल गटा चड़ा देना, कहीं काली मिर्च चड़ा देना, कहीं सरसो का फूल चड़ा देना, कहीं शमी पत्र चड़ा देना, कहीं बेल पत्र चड़ा देना, कहीं आसोक सुंदरी पे चड़ा देना, कहीं इस पे चड़ा देना, सीवर वाले महाराज के पास कोई काम नहीं है बस कुछ ना कुछ उपाई बताते रहते हैं उनकी कथा में तो केवल लोग के देते हैं बोलने वाले उनकी कथा में केवल तोटका मिलता है हम कहते हैं तोटका मिलता है पर एक बार दिल से करकर तो देखो तो फिर वो महादेव भी मिलता है, कौन कहता है, आप दिल से करकर तो देखो, केवल सी और वाला महराज नहीं बता रहा है, कि क्या कैसे करना है, हमारे यहां डाक्टर के पास जाएए, डाक्टर से केना, डाक्टर साथ मेरे शरीर में कष्ट है, डाक्टर साथ मुझे यह बिम खाना, ये गोली शाम को खाना, ये दिन में खाना, इस गोली को गरम पानी से लेना, इस गोली को दूस से लेना, इस गोली को खाली पेट लेना, बोलो बोलता है कि दी बोलता है, बोलो जम के बोलो जरा, बोलता है ना, इस गोली को खाली पेट खाना, रात को खाना, दिन में खाना तो क्या डाक्टर टोटका बता रहा है डाक्टर टोटका बता रहा है केवल गोली खाने का तरीका बता रहा है उसी तरह श्यू महापुरान में वेद व्याजी ने 18 पुरान में कहीं पर भी मेरे वेद व्याजी ने कोई उपाई नहीं बताया पर श्यू महापुरान में वेद व्याजी ने एक एक चीज लिग दी क्यों? क्योंकि ब्रह्मा ब्रह्म लोक में है भगवान विश्णू बेउन्थ लोक में है भागवत मेरे भगवान कृष्ण की है राम कथा मेरे राम जी की है शूपुरान, इसकंद पुरान, कुर्म पुरान जितनी भी पुराने हैं उस पुरान में संकर का तत्व है इसलिए शू महापुरान में मेरे भोले भाबा के लिए बेद व्याजी ने एक एक चीज लिग दी कि ऐसा करने से ऐसा होगा मतलब दवाई खाना है एक साथ मत खा जाना उसके खाने का तरीका है उसी तरह संकर को बेल पत्र चड़ाने का तरीका है शिव को जल चड़ाने का तरीका है शंकर को रिजहाने का तरीका है उस तरीके से रिजहाओगे तो शिव सुन ले उस तरीके से रिजहाओगे तो शंकर सुनेगा पत्र है देखिए अब तरीके से अगर संकर को रिजाया जाये तो मैं आयुश श्रमा सुदामा नगर सुदामा नगर जलेसर रोड फिरोजाबाद का निवासी हूं मैं कच्छा 11 का छात्र हूं मेरा मोबाइल नंबर यह कहीं बेठे हो तो हाथ हिला सकते हूं आयुश श्रमा सुदामा नगर जलेसर रोड फिरोजाबाद मेरा मोबाइल नंबर यह है गुरुदेव एक लोटे जलका में क्या वर्णन करूं गुरुजी मेरे पिता जी को दस साल से चर्म रोग उनके हाथ पेर में आ गया गुरुदेव हाथ पेर में जो चर्म रोग था वो साधरन रोग नहीं था उनके हाथ की उंगलियों से पाउं में से गंदा पानी निकलता रहता था पडोस के लोग उनके पास बेटना पसंद नहीं करते थे हम तीन भाई बेहन माता पिता जेसे तेसे पढ़ाई करा और अपना जिंदगी जिया गुरुदेव पिता जी का इलाज हमने आगरा के संजीमनी हस्पताल में कराया संजीमनी अस्पताल में इलाज करवाया डाक्टर ने बोल दिया यह रोग आजीवन रहेगा इस रोग को समाप्त नहीं किया जा सकता हाथ में से पाउं में से गंदा पानी निकलता था और धीरे धीरे हाथ पिर विकार होते चले जा रहे था डाक्टर ने बोल दिया अस्तेदार पडोसी सब ने संबन्ध तोड़ दिया गुरुजी एक दिन हम आधार काट के लिए निकल आधार काट निकलवाने के लिए सी एस सी सेंटर जन सेवा केंदर पहुच गए वहाँ पर पहुचते ही हमने अपना आधार काट निकलवाना चाहा तो वहाँ पर जो भ तो वो देखकर समझ गई कि इनको कोई बड़ा रोग हो गया, गुरुजी उन भहिया ने हमसे कहा, जो कि आधार कार्ड बना रहे थे, उन्होंने कहा तुम सीओर वाले महराज की कथा सुनते हो, हमने कहा नहीं, एक काम करो, तुमारे पिताजी को रोग जादा हो गया है, तु सीओर वाला महराज की कथा सुनना प्रारम करो, गुरुजी हम आपको नहीं जानते थे, हमने आपकी पहली कथा उन अधार कार्ड बनाने वाले सीओर सेंटर जन सेवा केंदर के भहिया के कहने पर सुनी, पहली बार कथा सुनकर आपने शंकर के मंदिर में जाने का बोला, हम संकर के मंदिर में जाना चालू करें, पर हम से लोग दूरी बनाते थे, मेरे पिता से दूरी बनाते थे, परंतु मेरे पिता नहीं जा पाए, हम जाकर शिव को जल चणाते, वो जल लाकर हमारे पिता जी को देते, दस साल से बिमारी थी गुर्देयो, हम जल लाकर पिता जी को दे देते जो बिमारी दस साल से थी मेरे गुर्देव वो बिमारी तीन महीने के अंदर मेरे बाबा ने समाप्त कर दी मेरे पिता ठीक हो गए मेरे पिता ठीक हो गए और बाबा ने ऐसी करपा करी गुर्देओ कि हमारा जो लाखो रुपिया लग रहा था सारा रुपिया बाबा ने बचा दिया और दस साल से जो बिमारी थी वो तीन महिने के अंदर ठीक हो गई अब उनके हाथ पेड़ से पानी नहीं निकलता और उनका शरीर पूरा की पूरा ठीक हो गया शरी शिवाए अब बाब कृस्ट शंबूस शंबूस थे तो रूटादिया भंडार कांशिवाले कर्दियां माला माल काशिवारे वो जी-जी कह रही है, एक तरफ पती के शरीन में रोग, दूसरी तरफ बच्चों को खाने के लिए भी लाले पड़ गए थे, उच्छ नहीं थे तो कह रही है, घर का पूरा समान हमने बेज दिया था, बिमारी बिमारी, बोजन के भी लाले पड़ गए, पर वो अधार काड़ बनाने वाले को धन्यवाद देती हूं, वो बोल रही है कि उसने हमको बताया कि एक लोटा जल का महत्व क्या है, आज बाबा ने हमको बापी सब कुछ दे दिया और सब ठीट भी कर दिया, ये शिव है, शंकर, इसमें स्योर वाला महाराज कुछ नहीं करेगा, आपकी महनाथ, आपका कर्म, आपकी लगन, सब कुछ करे, आप जाओना संकर की शरण में, आप क्यों दुनिया के चकर में पड़े होई, आप शिव के पड़ में पास जाते क्यों नहीं हो, शंकर के पास जाओ, उसहःड़े के पास जाओ, भृत अलग है श्वमहा पुरान की कता, दुनिया के महराज कता करते हैं, तो सब को अपने से जोड़ना चाहते हैं, और श्यो महा पुरान की कता ये कसी होती है, ये ब्यास पीप, आपको शं कर से जोड़ना चाहती है अपने से शिव से जुड़ो जब कोई नहीं आता भोले बाबा जब कोई नहीं आता भोले बाबा हमारा संबन हम शिव से जोड़ने हमारा नाता रिष्टा हम संकर से जोड़ने और जुड़ेगा कब जब हमारा विश्वास प्रबल होगा जब हमारा भरोसा प्रबल होगा जब हमारी दड़ता प्रबल होगा कल एक बहन में मेंसेज करा है कुरुचेतर से सीहोर कि गुरुजी को कहना हमने अपने दर्वाजे पर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जब गुरुजी गुडगाओं में कथा करने के लिए आए गुरुग्राम में हम लेकर गए हमने श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अपने चल रही थी वो पूर्ण नहीं हुए अगर वो कथा सुन रही हो कुरुचेत्र की बेहन तो वो कथा सुन रही हो तो आम आपका स्मर्न कर रहे हैं ऑफ एक फाइल कोट में चल रही थी शिरी शिवाय नमस्त उभ्यम लिखा हमने अपने दर्वाजे पर लगाया और शिरी शिवाय नमस्त उभ्यम लिए आबुशन, रतन, मानिक, मोती, कपड़े, लत्ते, सब खरिजने जाओ, तो दिवाली पर एक पूछो जाकर, क्या तुमारे पास श्री शिवाई नमस्तुभ्यम है, एक वार मेरे संकर को भी घर पर लाकर लगा दो, शिव को भी लेकर आओ, क्या तुमारे दरवाजे पर श्री शिवाई नमस्तुभ्यम मिल रहा है, क्या तुमारे दरवाजे पर श्री शिवाई नमस्तुभ्यम है, तुम हमारी दुकान में श्री शिवाई नमस्तुभ्यम हो तो देओ, एक मैं अपनी दुकान पर लगाऊ, एक मेरे अपने घर पर लगाऊ, उस मंत्र का इसमन हम क पुरान की कथा कर रहे है सुल्भाव विदुर्जी की पत्नी और वो विदुर्जी की धरम पत्नी जिसको आता नहीं कुछ भी पर माता पिता उसको पार्थिव श्विलिंका निर्मान करना सिखा रहे हैं आजये जोब बाएब जाता है कि अधर्याथ रखार अगरी अपनी रभरती दर्कित है लोगार प्रेटिया कर दो एक दो अब तो जॉब लग गए है ना बनवागा कर दो पर है कि रिष्टा तेरा मेरा सबसे है जारा रिष्टा तेरा मेरा सबसे है जारा तू मेरा बाबा, मैं हूँ तेरा लाला, मैं हूँ तेरा लाला तू मेरा बाबा, मैं हूँ तेरा लाला, मैं हूँ तेरा लाला एक संबन्ध शिव से जो अपना संबन्ध विश्वास के सांट जिस दिन शंकल से जुड़ गए शिव से पीली भीत किस-किस को आना है बोलो तो जब आत उठाओ जड़ा आना है तो यहां से जब कल जाओ ना तो कहकर जाना तेरी भूमी को परणाम कर कर जा रही है एक महिना भी पूरा नहीं है मैंने सुना है तो छपर फाड़ कर देता देवता पल्ला ज़ाड़ के देते हैं और भोले ना छपर फाड़ कर देते हैं के कर जाना वो नवंबर की कथा में पीली भीत से पहले मेरे बाबा मेरी जोली ऐसी भर देना कि पीली भीत में मेरा भी पत्र पोचर पंडाल में बेटकर कथा सुना ऐसी करपात तेरी चाहिए दुनिया में कोई नहीं कर सकता जो तू कर सकता है अकाल मरत्य वो मरे जो काम करे चंडाल कर काल उसका क्या विगाड़े जो भक्त हो महा जो शिव की अराधना में लगाए शंकर की अराधना से दूर नहीं है शिव से दूर नहीं बरोसा रखिए बाबा पर विश्वास आप किसी संत से कम नहीं हो करकड़ाती हुई धूप में सुवेरे आट नूव जे से खड़े हो बेठे हो इंतजार कर आपकी तपसाधना किसी से कम नहीं है जो माता है पंडाल के अंदर जाकर बेढ़ गई जराविचार करियेगा एक संत जैसे अपनी इंद्रियों को सयमित करता है ये मेरी जीजियां ये मेरे जीजा ये मेरे बेटियां ये मेरे बेटा अपनी इंद्रियों को सयमित करते हैं सुवेरे से जगा समाल कर बैठते हैं, बाश्रूम के लिए भी बाहर नहीं जाते हैं, कहीं चलेगा और कोई नहीं आने नहीं दिया, तो हमारी जगा चली गई तो कितनी इंद्रियों पर सयम होगा जरा विचारते हैं। भोजन थोड़ा सा करते हैं, कहीं जाना ना पड़े, आना ना पड़े, पानी उतना पीते हैं, कहीं बाहर जाना ना पड़े, और जिस भूमी पर बेटे हैं, वहीं पर थोड़ी सी जगा मिलती है, सो जाते हैं, जैसा मिलता है पा लेते हैं, बाबा का नाम लेते हैं, पाँच दिन कोई लुड़कता आ रहा है कोई दंडवत करता रहा है यह नजारा कभी देखा जिंदगी में किसी कथा के पंडाल में किसी कथा इस्थल पर लोग दंडवत करते जाते हैं मंदिर लोग दंडवत करते जा सकते हैं लुड़कते लुड़कते लोग मंदिर जा सकते हैं पर कथा में कोई दंडवत करता हूं नहीं आता पर शिव महापुरान की कथा ये केसी कथा है जिसमें लोग 14 15 20 25 किलो मीटर दूर से दो दिन पहले निकलते हैं दंडवत करते करते जंडा लेकर निकलते हैं प्रणाम करते करते निकलते हैं पेदल चलकर निकलते हैं भगवान संकर कि कथा में उस विश्वास के साथ कोछते हैं कि میरा बाबा मेरी जोली भरेगा और बाबा भरता जरूर है खाली छोडता है कि उनके अंदर भरोसा वो विश्वास दड़ता उनके भीतर है कि शिब मेरे साथ है आ रहा है चोटे-चोटे बच्ची दंडवत करते आ रहा है उनका विश्वास प्रबल है उनका भरोसा प्रबल है उनका विश्वास के अनुकूल वा आनंद के साथ में उनका भरोसक कहां जाएगा वो विश्वास परमात्मत तोड़ेगा राम चेत्मानस में तोलसी बाबा लिखते हैं शंकर विश्वास रूपिनो शिव को तूटेना शिवदूपी विश्वा सब तूट अनहीं है संकर पर किया गया भरोसा जब छूटता नहीं है तो शंकर भगवान को केलाज छोड़कर तुमारा दुख समाप्त करने के लिए दर्वाजे पर आना ही पड़ता कि शिव को t Dravaspected परणाई पढ़ता है उसका प्रवाण इतने सारे पत्र उसकर यह प्रमान हैं यह पत्र जिनको आम बहुत सारा पड़वी नहीन पाते है इतना समय नहीं डेता कथा के अंदर की हम इतने पत्रों को पढ़ें, पत्र ये ये प्रमान देते हैं, कि शिव क्या देता है, हम फिर निवेधन करेंगे, किसी को अपना हाथ दिखाने से अच्छा है, कि अपना हाथ एक लोटा जल भरो, और महादेव को समर्पित करो, हाथ दिखाने वाला, हाथ कोई देख भी लेगा, तो वो तुमारा भविष्य बता दे कि भूतकाल की वर्तमान जो बताना हो वो बताएगा, और होगा कि नहीं होगा, कुछ नहीं माने, पर एक लोटा जल जब महादेव को हाथ में रख कर शिव को समर्पित करेंगे, तो ये निश्चित है कि शंकर हमारे दुख को समाप्त जरूर करेंगे, शेव हमारे दुख को समाप्त करेंगे, देखा विदुर्जी की पत्नी सुल्बा, विदुर्जी की, और विदुर्जी की पत्नी सुल्बा, बाल्यवस्ता में छोटी माता-पिता ने उसको पार्थिव बच्चों को पढ़ने का बोलते हो बच्चों को याद करने का बोलते हो बच्चों को विद्याध्यन का बोलते हो बच्चों को काम करने का बोलते हो तो महीने में एक बार बच्चों को पार्थिव शिविलिंग बनाने का भी बोलो कि जा गंबले में से मिट्टी ले करा ठाली ले और उसमें बेट के पार्थी शिविलिंग बना भले बच्चा पूजन करे ना करे बच्चा उस पर जल चड़ाए ना चड़ाए बच्चा अराधना करे ना करे पर बच्चों से कहो कि जा जरा ठाली ला और बाहर से मिट्टी ला और मिट्टी लेकर पार्थी शिविलिंग का निर्मान कर भगवान संकर का शिविलिंग बना बच्चे से कहो बना निर्मान कर मारकंडे बाबा की कथा करती है कि मारकंडे बाबा ने क्या राधना करी संकर की वो पता नहीं पर मारकंडे बाबा ने अपने बाल यवस्था में केवल पार्थिव श्विलिंग का पूजन करा पूजन से मतलब है कि भले वो जल चड़ाए ना चड़ाए चन ना चड़ाए च उसका भी प्रमेण अमारे सास्त्र देते हैं। कि उमर बढ़ने का सबसे बड़ा कारण यही है। और फिर निवेदन है। जितने स्कूल, जितने कॉलेज, जितने कोचिंग, जितने ट्यूशन, जितने मिलेंगे, तुमको वो सब आए बढ़ाने का तुमको आईडिया देंगे। क्या बढ़ाने का देंगे? जम के बोलो जम के आए बढ़ाने का आईडिया देंगे। जितनी कोचिंग किलासे, वो सब आएडिया देगी। ऐसा करोगे तो इतना कमाओगे, ऐसा करोगे तो ऐसा करोगे, फिर तुमारा बंगला बन जाएगा, गाड़ी बन जाएगी, ये पढ़ाई करो, एसा हो जाएगा, ये सब्यक्ट चुनलो, एसा हो जाएगा। हर व्यक्ति तुमारी आए बढ़ाने का काम करेगा, हर व्यक्ति तुमारी आए बढ़ाने की बात करेगा, हर व्यक्ति तुमारी आए बढ़ाने का प्रयास करेगा, आए बढ़ाने का प्रयास करेगा। पड़ निपटके चले गए तो ऑई किस काम की इसलिए आय के सात्थ आयू बड़ना चाहिए इसाय के साथ आयू बड़े कि भगवान से प्राथना करओ बाबा बोलेना संकर के सिहलीं का निर्मान कर लिशन करो ना करो भले जल कुछडड के और मने ते रही भरों से बाबाक तेरे ही परसे हवाँ बिच उड़ती जावांगी बाबा डोर हतो छड़ी नाव में कटी जावांगी बोले में तेरी पतम शंभो में तेरी पतम हवाँ बिच उड़ती जावांगी बाबा डोर हतो छड़ी नाव में कटी जावांगी बोले में तेरी पतम शंभो में तेरी एक शिव को अपना बनाने का प्रेस सुल्भा सुल्भा के माता पिता ने सुल्भा को पार्थी बनाने का निर्णाई दिया बनाओ पार्थी सुलभा ने पार्थी बनाना प्रार्म किया कभी मोका लगे अपने घर में जो गमला तो हमारे घर के अंदर बगीचा नहीं होना तो चलेगा गमला हे छोटा सा अरे बोलो तो जम के काय का भी गमला हो वा मिट्टी भरी हुए गमला है अगर छोटा सा भी गमला हो न तो उस गमले में महीने में एक बार उसी मिट्टी को उठा कर ऐसा शिवलिंग जैसी आकरती बना लो वहीं पर जलाधारी बना लो और उसी पर थोड़ा सा जल तीन बार आचमन जैसा छोटा-छोटा सा चुल्लू में लेकर जल भी अगर शिव को समर्पित कर दिया कुछ चड़ाओ ना चड़ाओ थोड़ा सा जल भी अगर आपने दे दिया और बापिस उसी शिविलिंग को उसी गमले में विसरजन कर दिया उसी गमले में पानी डालकर ठंडा कर दिया विसरजन कर दिया तो भी वो शिविलिंग आपकी आय और आयू दोनों को बढ़ाने का कारे करता है शिविलिंग का दिया आप शंकर के होईए शंकर आप का आप सोयम शंकर के हो जाईए और शिव आप का हो जाए सुलभा का विवहा विदुर जी के साथ हो गई गर आगई राज घराने में विदुर जी महराज भी राजमान थे और तब ही दुर्योधन धत्राष्ट के सामने विदुर जी को अप्षब्द पर अप्षब्द का लिए जरा ध्यान देना है कि शिव करपा किसको कहते है शंकर की उदारता किसको कहते है शंकर भगवान की करुणा किसको कहते है विदुर जी को अप्षब्द कहे गए ताना दिया गया आड़ा तेड़ा बोला गया विदुर जी मौन एक्दम सांथ पर्शूराम भगवान संकर भगवान के शिष्ष है पर्शूराम भगवान संकर भगवान के शिष्ष है शिवजी के शिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् ने परशुराम जी से क्या मांगा था भगवान शंकर ने परशुराम जी से मांगा था कि परशुराम अगर तुम मुझे से विध्या सीखे हो सस्त्र सीखे हो तो मुझे गुरु दक्षिना में कुछ चाहिए परशुराम जी ने कहा मेरे बहुले बाबा आप मुझसे गुरु मुझे को दे दो आप अपना क्रोध मुझे को दे क्योंकि एक क्रोध ऐसा है कि व्यक्ति को बरबाद करकर रख देता और खुद बरबाद होता है अपनी जगा पर करिवार, कुटुम, कबीला, नाते, रिष्टे, बेटे, बहु, नाते सब बरबाद हो जाते है, पुरोध में, गुस्स है, कितनी देर का गुस्सा आया, जम के बोलो जराफ दस मिनिट का, पांच मिनिट का, पंदरा मिनिट का गुस्सा आया, आप अपने घर में गए, तलवार लाए, और मालुम मारने में कितनी देर लगी, जम के बोलो जराफ, पांच मिनिट, दस मिनिट, अंदर गए गुस्से में लाल होकर तलमार लाए, छुडा लाए, मार दिया, दस मिनिट, छुडा मारने में लगा, अब तुमने जरासे क्रोध के चक्कर में दस मिनिट में छुड़ा मार दिया अब दस मिनिट छुड़ा मारने में लगा पर अब ठाने में जेल में दस मिनिट में छुड़ जाएगा क्या जम के बोलो जरा छूटेगा, दस घंटे में छूटेगा, दस महीने में छूटेगा, नहीं पुराण करती है, छुरा मारने में गुस्से में दस मिनिट लगा दस मिनिट का वो क्रोध, तेरे घर के लोगों को भी दस साल तड़पाएगा और तुझे भी दस साल तड़पाएगा दस मिनिट का क्रोध, दस मिनिट का गुसा, दस मिनिट का तुमारा तल्मार, दस मिनिट का तुमारा चाकू, तुमने तो मार दिया, गुसे में आकर, क्रोध आया, बरवाद हो गए, संकर भगवान ने अपने शिश्य परशुडाम भगवान से कहा, अपना क्रोध मुझको दे हैं जितनी मेरी बेटियां बेटा जितनी मेरी माता है बहाई बंदु जितने बेठें हैं उन से निवेदान करूंगा जिंदगी में कुरोध आए थोड़ा मोन हो जाईए कुरोध आए संकर जी के जी मन माद कि पर्शुराम जी से मांगा तो क्या मांगा कुरौर गुस्सा दे दो सुल्भा पतिक अपमान हो गया विदुर जी को हस्तिनापूर के सिंगहसन के सामने अपमानीत किया गया धतराश्त कुछ नहीं बोले क्योंकि दुरीयोधन का महुँ इतना ज़्यादा था कुछ बोले ही दिया और यसे कई धत्राष्ट पड़े हैं जो अपने पुत्र और पुत्री के मोहों में अपने बच्चों के मोहों में अपनी जिंदगी मिनास कर रहे हैं और बच्चों की जिंदगी मिनास कर रहे हैं आसक्ती में सब बर्बाद हो गया, सब बर्बाद, अपने पुत्र मोह से दूर होकर परमात्मा से मोह करना प्रारम करिए, जिस दिन परमात्मा से मोह करना प्रारम करोगे, तुम्हें आपने पुत्र को, पुत्री को समहलना नहीं पड़ेगा, परमात्मा उस पुत्र और पु पुत्री को समहल लेगा एक पत्र है देखिए मेरा नाम प्रतीभा है उत्तर प्रदेश के जिला मेनपुरी हर कल की निवासी हूं एक लोटे जलका में क्या वर्णन करूं गुर्देव प्रतीभा कहीं बेठी हो तो हाथ हिला सकती है मेरा नाम प्रतीभा है उत्तर प्रदेश जिला मेनपुरी की करहल की निवासी हो एक लोटे जलका क्या वर्णन करूं गुर्देव तेविस्त नो दो हजार अठारा को मेरी पुत्री अराधध्या का जन्व हुआ उसके शरीर का विकास नहीं हो रहा था परामार्श डाक्तरों से लिया गया तो डाक्तरोंने कह दिया कि ये बच्ची जिन्दगी भर विकलांग रहेगी पाउं से चल नहीं पाएगी बोल नहीं पाएगी, बेठ नहीं पाएगी, सुन नहीं पाएगी, ना बोलेगी, ना चलेगी, ना सुनेगी, पलंग पर पड़ी रहेगी, और डप्तरों ने जैसा कहा मेरी बेटी, वैसी की वैसी रही, हास्पिटिल से हम लेकर आए उसके बास से बेटी पलंग पर ही पड़ कर दिए पलंग से उटती नहीं ना बोल पाती ना सुन पाती बेटी के जनाम का कुछ साल निकला और मेरे पती का एक्सिडेंट हो गया और मेरे पती मर गया मेरी जिंदगी अंधेरे में गिर गई गुर्देयो ना बेटी चल पाती ना बोल पाती ना सुन पाती पलंग पर अपने माता पिता के घर आगई गुर्देवा, मेरे माता पिता के घर आई, मेरी माता पिता के यहां रहने लगी, मेरे मा रोती रहती और मुझे देख कर बड़ी दुखी होती कि मेरा पती भी चले गए और बेटी भी भीकलांग थी, मेरे पिता ने दोबारा से कोशिश करी औ चल पाई पलंग पर ही बेटी पड़ी रहती अब सब दूर से आज छोड़ दी मेरे पिता जी ने भी कह दिया बेटा तेरी बेटी की किस्मत ही ऐसी है अपने इसको फरुका बात दिखाया कन्योज दिखाया ग्वालेर दिखाया पर तुमारी बेटी की किस्मत ही ऐसी है मेरी बेटी पलंग पर ही पड़ी रहती पुरुदे, हमने आज छोड़ दी, तब समय निकलते निकलते, दो हाजार इक्कीस आ गया, मेरी माँ ने पहली वार आपकी कथा, मेरे पास वाली काकी के कहने पर सुनना चालू करी, जब मेरी माँ ने कथा सुनी तो मुझ से कहा बेटा, स् कर खिला देंगे, वो सिवरवाला महराज कहता है, कि श्रामन महिने की शिवरात्री पर पार्थियों पूजन किया गया, तो फल मिलता है, शिव महापुरान की कथा पन बेटी के कानों में हेट फोन लगा कर सुनाएंगे, बेटी को संकर का चड़ा हुआ जल पिलाएंगे, पशु पतिनाथ का बर्थ करेंगे, मेरा विश्वास कहता है, कि वो सिवरवाला महराज बोलता है, तो लोगों के भी पत्र आते हैं, हमने सुना है, वो पत्र में काम होते हैं, में भी करकर देखतीओं और आपन मोका मिला अपने पास giorgt कथा हुई, तो अपन कथा भी सुना में पंडाल में ले जाकर बिठा दिये अपनी बेटी को पंडाल में बिठाया बिठा कर उसको कथा सुनवाई कथा सुनाने के बाद जब धाई महिना पूर्ण हुआ गुर्देव बाबा की ऐसी करपा हुई कि मेरी बेटी पहली बार अपने हाथ के बल उठकर खड़ी हुई और खड़ी होकर आड़ी तेड़ी चलती हुई मेरे पास में आई गुर्देव मेरी बेटी ने सुनना प्रारम करा हम बेटी को आवाज देकर बुलाते बेटी हमारे करीब में आती हम बेटी से बेलपत्र उठबाते वो बेलपत्र उठा कर देती अब मेरी बेटी ने बोलन लगाया है एक जमीन पर रगड़ रगड़ते चलते हुए और एक मेरी बेटी खड़ी हुई उसका दोनों फोटो लगा रहे हुए जो बेटी मेरी चल नहीं पाती थी पड़ी रहती थी बोल नहीं पाती थी उसका भी फोटो है और असी परतिशत वो बोलना मैं तेरे भरूशी जएसे ही साडी गळवड है उसको अची पन्नी में फेक में तरक उड़ाके और उसमें पन्नी में बरतमर्क लगाके और जो चली और चल के और इती प्रेम से भागवत को और पन्नी में पेक करी हुई साडी और बढ़िया चड़ाई पंडी जी को लगा कि बहुत जोड़दार साड़ी है जब घर जाके पंडीतायन को दी पंडीतायन कारात्री चामू डापत गई पंडीतायन ने कर दिया कि कहां से लेका राए ऐसी साड़ी कोई पेंता है अपने पास रखो भगवान का नाम है अपने पास रखो भजने अपने पास रखो किरताने अपने पास कुछ अच्छाई मिल रही है अपने पास बेकार है कि नारे लगाते है विदूर जी की पत्नी सुलभा बोली क्यों चिंता करते हो बोल दिया ना उन्होंने अब सब कोई बात नहीं चलो अब हस्तिनापुर में नहीं रहेंगे हस्तिनापुर छोड़ कर रहेंगे विदूर जी ने अपनी पत्नी सुलभा को देखा और सुलभा को देखकर कहा कि तू कहती है कि हस्तिनापुर में नहीं रहेंगे हां इस राज महल में अब हमको नहीं रहना अब राज महल छोड़ कर दूसरी जगा जाकर रहें चलो विदूर जी अपनी पत्नी को लेकर एक छोटी सी जोपड़ी बनाकर हस्तिनापुर के बाहर हस्तिनापुर के बाहर एक को टीसी जोपड़ी बनाकर अपने महल से बाहर विदूर जी महराज अपनी जोपड़ी बनाकर अपनी पत्नी सुलभा के साथ रहने लगे सुलभा संकर की भगत थी इसलिए वो कोई अप्शब्द भी कह देता था तो उसको स्विकार था वो कभी अप्शब्द बोलती नही कभी अप्शब्द ने दो सुलभा का नियम था आड़ा तेड़ा कोई बोले बोलने दो अप्शब्द कह रहा कहने दो ताना दे रहा देने दो कुछ बोले बोलने दो सुलभा का नियम था और सुलभा रोज भगवान की अराधना कर दी बिदुर जी मोन होकर बेठे रहते तो सुल्भा ने कहा किसी के बोलने से अपने सरीर पर क्यों अंतरा है क्यों एक काम करो अगर कोई अप्शब्द कहवी रहा है ना उसके विचारों को छोड़ते चाए हम क्यों किसी बातों पर विमर्ज करें क्यों हम रोएं क्यों हम विचार करें किसल सुल्भा ने अपने पती को समझाया शिव महापुरान की कथाकती है माता पार्वती जी ने शंकर को समझाया था भगवान शंकर की कथाकती है रिद्धि सिद्धी ने भगवान श्री गणेश जी को समझाया था शिव महापुरान की कथा कती आद्धि शक्ति मा भवानी मद्दुरगा संकर भगवान को कभी-कभी ज्ञान उपदेश दे देती है इसलिए उनको विद्ध्या भी कहा जाता है शिव महा पुरान की कथा कती है कभी कभी धर्म पतनी भी अपने पती को सत्मार्ग बता सकती है पर पती समझे तब ने तो पती कह देते तु क्या जानती है तेरे में तो अकल नहीं है तु तो बुद्धिय नहीं है हट चुपिक तुझे मैं क्या कले तो क्या समझेगी अरे भाई जितना ग्यान तुम में है उतना ग्यान उसमें ऐसा नहीं है कभी कभी ही वो अगर अच्छी बात कहे जन मानस के कल्यान की बात कहे तो उसको स्विकार भी करना चाहिए स्विकार करना चाहिए और नहीं करते हैं तुम क्या जानते हो तुम क्या समझती हो कभी कभी चित्वरत्ती में आजाए और शंभू शर्ने मां दूरी में दूख काड़ो दयाकरीन यह शर्ने अभू अब कभी कभी चित्वरत्ती में ऐसा भाव उत्पन हो जाता है कभी कभी अपनी चित्वरत्ती में ऐसा विचार उत्पन हो जाता है जो विचार सरिष्टतम नहीं है कि महा पुराण की कठा करते हैं वह कथा का एक भाव प्रगट करता है। अपने पती विदूरंजी से वह सारी बाते करें सुल्भान ने कहा विदूर जी से स्वामी तुम इतनी सी बात का क्या विचार का ने के शुलभा तुरंत बोली अपने पती से इतनी सी बात का क्या विचार करते हो स्वामी इतनी सी बात आपको सोचना चाहिए सुलभा ने जैसे कहा विदुर जी की चित्वर्ती में बात बेट गए और विदुर जी की चित्वर्ती में जैसे ही बात बेटी विदुर जी महराज ने उसी समय उसी पल उसी घड़ विचार कर लिया सुलभा तू सत्य कर रही है क्या करना चाहिए तू बता क्या करा जा सुलभा ने कहा स्वामी ऐ स्वामी सुलभा कहती है अब क्या चाहते हो वो बता बिदुर जी ने कहा सुलभा भगवान द्वारीका के नात भगवान कृष्ण की भक्ती मैंने जिन्दगी भर करी भगवान कृष्ण के अराधना मैंने जीवन भर करा है भगवान कृष्ण की अवीरल भक्ती मैंने जिन्दगी भर धारन करी है मेंने भगवान कृष्ण की अविरल भक्ती को अपने जीवन में उतारा है सुलभा मैं चाहता हूँ कि द्वार का नात जब हस्तिनापुर में आए तो मैं चाहता हूँ कि मेरे द्वार का नात मेरे दर्वाजे पर भी पौट मेरे दरवाजे पर और आप समने एक पवित्र चरीत्र श्रमन करा आओगा पवित्र चरीत्र दुरियो धन के मेवात्यागे सबी लोग गाईएगा साथ में दुरियो धन के मेवात्यागे साग भी दुर घर खाईएगा सबसे हुची प्रेम सराएगा सबसे हुची प्रेम सराएगा दुरियो धन के मेवात्यागे सबसे हुची प्रेम सराएगा सबसे हुची प्रेम सराएगा एक विश्वास अपने भीतर प्रगट करकर सुलभा अपने पती से करती है मेरा शिव की अराधना करी है मैंने और मेरा विश्वास करता है भगवान द्वारकानात शंकर के भक्त है मेरा विश्वास करता है शंकर के परंभक्त है देखो दो दिन की कथा है आज की कथा थोड़े समय के बाद में विराम हो जाएगी विश्वाम फरग इकल की कथा सुभा आड़ बज़े से ग्यारा बज़े तक हो जाएगी ٹीवी पर एक बज़े से चार बज़े तक जाएगा वीच बीच में कारेकरता लोग खड़े भी हो जाएंगे औनको देखकर तुम भी खड़ी हो जाओगी, तुमको देखकर तीसरी खड़ी हो जाएगी, तीसरी को देखकर छोता खड़ा हो जाएगा, तुम कोई नहीं मालूं पड़गा, खड़े क्यों होए, खड़े वो नहीं हुएं खड़े इसलिए हुएं क्योंकि संकर भगवान भी चाहते हैं कि तेरी पांच दिन की भक्ती में थोड़ी तुटी हो जाए तुटी हो जाए अगर पूरी कथा सई से सुन लेगी तो मुझे जोली बरना पड़ेगा और अगर कथा में कसर रह गया तो फिर अगली कथा सुनने के लिए जाएगी तक जोली बरना पड़ेगा इसलिए सावधान सावधान कथा सुनने वेट को पछले विचार कर बेट के अरे ये तो सब चिल्णते रहेंगा चलता रहेगा भगवान की कथा सुनना है पांच दिन मन लगा कर चित लगा कर दिल लगा कर बती लगा तुम लोग तो उसमें के हो गए जैसे एक मंदिर में एक पंडी जी आरती करते थे और मंदिर में पंडी जी आरती करते और उनको आरती के समय पर रोज संक की ध्वनी आती उनको लगता कोई संख बजा रहा, आर्थी करते हैं संख बजा रहा, छे महीने निकल गए पंडी जी के आर्थी करते हैं संख की धोनी सुनाई देख, छे महीने बाद वो संख बजाने की आवाज पंडी जी को नहीं है, पंडी जी पूस्ते पूस्ते पास वाले गाउं में ग मर गया हायरे मेरा संकेश्वर मर गया हायरे मेरा संकेश्वर मर गया पंडी जी ने पूछा कौन मर गया कि हमेरा संकेश्वर मर गया पंडी जी को लगा कोई संख वाले महराज थे वो मर गया विचार पंडी जी को लगा कि इतना बड़ा महराज मर तो अपन भी घोट मोट कर पंडी जी ने भी गंजी करा लिए पंडी जी गंजी करा के मंदिर में आरती कर रहे थे तो आरती में जितने लोग आये थे उन्होंने पूछ लिया पंडी तुमने गंजी क्यों कराई पंडी जी बोले पास के गाउं में एक संक वाले महराज थे वो मर गए इसलिए मैंने गं अब पूरे गाउं ने गंजी करा लिए एक गाउं के लोग गंजे हुए तो दूसरे गाउं में सूचना गई उनने पूछा गंजों से तुमने क्यों गंजी कर रही हमारे गाउं के पास गाउं गाउं के पास गाउं माई संक वाले माराज थे आरती में संक बजाते ते मर गंजी आस पास के जित्ते 42-45 गाओं थे तरे सब गंजी हो गाओं के घंजे खटे हो के आग्रा पहुच गए और जैसे ही गाओं के गंजे शहर में गए तो गंजे गंजे घुम रहे ते कुछ लोगों ने पूछा तुमने गंजी क्यों कर रही हमारे गाओं के पास गाओं के माईपास गाओं संख वाले महराज थे मर गय तो गंजी कराई मालूं पढ़ा आगरा के लोग कमी क्यों करें उसने का मेरे गाओं के लोगों ने का गाओं के लोगों से पुझा तुने गंजी क्यों करें तो के उसने का उससे पुझा तुने गंजी क्यों करें तो के वो कुमार ने बोला कुमार के पास गए तुने गंजी क्यों करें तो कि मेरे एक ही गधाता विचारा मर गय आई से लिए कराई एक था वास तुम्हारी भी आलात एसी है एसी एक खड़ी हुए तो दूसरी खड़ी मालूम पड़ा थोड़ी देर बाद इती सिरी रेवा खंडे सत्त नराण का थासा मावत मैं तो देर बाद मालूम पड़ा हुआ क्या था बंखा चल रहा था थो फंखे में क्या हुआ था थोड़ा ही चल रहा था तो मैं समझी घिल जाएगा पढ़ो सन्ने का तु तो मेरी जान लेके मानेगी सुल्मा ने पती विदूर जी से कहा भगवान द्वारका के नात जब हस्तीना पुराए तो सबसे पहले सुल्मा की शिव भक्ती के कारण एक शिव भक्त द्वारका नात सबसे पहले विदुर जी के घर पर आकर के लेके चिल के खाकर गई ये श्यु भगते है शंकर की अविदल बगते हैं सुख देती है एक विदल उत्पल नाम के सुर्थे जिनको माता पार्वती जी ने कुंदुप का प्रहार करकर मारा था तो शंकर जी का नाम कुंद कैश्वर कुंद कैश्वर कोई बिमारी कोई रोग कोई तकलीफ कोई कश्ट जवाता है तो कंद कैश्वर मार्व का नाम लिया जाए दवाई शरीर पर असर ना करे तो जो दवाई डॉक्टर लिखे हमने पहले भी कता में कहा डॉक्टर शिवका एकुर रूप होता है जो डॉक्टर शंकर का रूप है डॉक्तर अगर दवाई लिखा है तो उस दवाई को कुंद कैश्वर महादेव के नाम से खाई है अराम लगना प्रारम कुंद कैश्वर महादेव के श्युमाहा पुराण में एक बड़ा अगर मुका लगेगा आप क्योंकि यह कथा कल विराम हो जाएगी अठारा तारीक को उसके बाद कथा सीधे चार तारीक से प्रारम होगी हरियाना के फरिदाबाद में बीच में पंद्रा सोला दिन का जो भी गेप है इसके बीच में दिपावली उस्व पड़ेगा दिपावली का उस्व है धन तेरस का उस्व है रूप जङौदस का उस्व है एकतिष तारीक की दिवाली है तो कि बीच मेंются ला में है 2004 चृब्ड़ी शब्डीस में इसा तिन दिन आईसा रखेंगे अभी तो हमने आस्था वालों से बात नहीं करी है तो प्रयास करेंगे कि 24, 25 और 26 तारीक को हम लाइब आएं कुबरिश्वर धाम से और आपको दीपावली की पूजन का महत्व भी बताएं और उसका तरीका भी बाते हैं तो यह प्रयास रहेगा कि बीच में जो गैब है उसमें तीन दिन 24, 25 और 26 तारीक को भले एक घंटे के लिए आएं समय आपको सोचल मीडिया पर मालूम पड़ जाएगा कि कितनी बज़े हम लाइब आएंगे और उसमें भगवान शिवजी, कुबरेश्वर महादेयो, कुबेर और लच्षमी को ज़धन देते हैं और लच्षमी और कुबेर सब को धन देते हैं वो क्या पूजन का भी धान क्या करा और इस पूजन को हमारा एक मिस कॉल नंबर है आप लोग जितने बेठे हो अपना मोबाइल निकालो और एक मिस कॉल दो मिस कॉल देंगे आपके पास एक मेसेज आएगा उस सब जुड़ जाएंगे आपके पास में सूचना आ जाएगी कि 24, 25, 26 को कितनी बज़े एक घंटे का प्रवचन या दो घंटे का प्रवचन आएगा मिस कॉल नंबर है आप लोग लिख सकते हैं या लगा सकते हैं सेवन फोर, 338 फिर बापिस, सेवन फोर, 338 यही नंबर है मिस कॉल का एग बापिस देख लीजी आए 74338 74338 यह misscall number है अगर आप misscall देंगे जुड़ेंगे तो आपको यु सारी सूचना है लच्मी पूजन की, रूप चवुदस पूजन की धंतरस पूजन की सब पहुच जाएगे जो वाटसप से जुड़े रहेंगे वाटसप पर प्राप्त कर लेंगे जो भागवान श्री विदल उत्पल को मता-पारवती जी ने कुंदुक का प्रहार करकर समाप्त किया कुंद कैश्वर शिवजी का नाम रहा भागवान श्री गनेजी माहाज का मंगल विवा हो रहा है जिद्धिसे पधार रही है कल कथा का समय सुभा 8 वजे से 11 वजे तक रहेगा आज शिवराति का सुन्दर आनंद रहेगा सब लोग बहुत भगवान की भक्ति करिए भजन करिए जिद्धिसिद्धि भगवाण श्री महाराज के गले में जय माला पिना रहे हैं जो गणे जी ने विद्धी सिद्धी के कंद्हे पर अपना हस्त कमल रखा है बोल गणे जी महराज